Hello friends, welcome to my channel KL study. Friends, target CTET 2022 में जो हमने EVS की क्लासेस स्टार्ट की थी उसकी ये नेक्स्ट क्लास रहेगी और इसमें हम पढ़ने वाले हैं यात्राएं। ठीक है, हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है? यात्राएं। इससे पहले हमने आपको बहुत सारे टॉपिक आपके कंप्लीट करा दिए हैं, जैसे हमारे पशु पक्षी, ठीक है, इसके बाद हमने आवास वाला टॉपिक भी पढ़ लिया है कि कहाँ पर किस तरह के आवास होते हैं, किसके आवास को क्या कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इसके बाद हमने पढ़ा था भोजन के बारे में कि कहाँ पर कौन सी डिश प्रसिद्ध है, ठीक है, कौन सा भोजन प्रसिद्ध है, ये हमने पढ़ लिया था। अब आपको पिछली क्लासेस के आधार पर एक क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर आपको कमेंट्स बॉक्स में देना है। ठीक है, तो आपको बताना है कि जो कुडुख भाषा है वो कहाँ के निवासी बोलते हैं, ठीक है, किस राज्य में कुडुख भाषा बोली जाती है, इसका आंसर आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए। ठीक है, यदि आपने क्लासेस देखी हैं तो आपसे इसका आंसर ज़रूर बनेगा। ठीक, तो आज हम पढ़ेंगे यात्राएं। यात्राएं आपकी एक थीम है, ठीक है, थीम आपने पढ़ी होंगी पर्यावरण अध्ययन की, छह थीमें होती हैं और चार उप थीमें होती हैं। तो छह थीमों में से एक थीम हमारी है यात्रा। ठीक है, तो यात्राएं, इसमें हम पढ़ेंगे अलबरूनी की यात्रा, भारत यात्रा की थी इन्होंने, कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है, जो एक वेट लिफ्टर हैं, कल्पना चावला भारतीय अंतरिक्ष यात्री रही हैं, सुनीता विलियम्स, और ट्रेन टिकट की जानकारी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें और इससे आपके क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। ठीक है, तो आइए देरी ना करते हुए शुरू कर लेते हैं अपना सेशन। सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पर कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में। इतने पॉइंट यदि आपको आते हैं तो आपका कोई भी फिर क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, तो कर्णम मल्लेश्वरी, सबसे पहला क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं वो किस खेल से संबंधित हैं। ठीक है, तो जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं ये एक वेट लिफ्टर हैं। कौन है? वेट लिफ्टर हैं। नेक्स्ट, इनका पॉइंट याद रखना है आपको कि जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं ये 12 वर्ष की थी तभी से वेट उठाने का कार्य कर रही हैं। ठीक है, कब से? 12 वर्ष से। तो ये डाटा याद रखना है इनका। ठीक, नेक्स्ट है इनका पॉइंट की जो वर्तमान में इन्होंने 130 किलोग्राम वजन उठाने का कार्य कर चुकी हैं। ठीक है, तो ये वर्तमान में 130 किलोग्राम तक का वजन उठा सकती हैं। ठीक है, तो ये तीनों पॉइंट आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं। नेक्स्ट है, पूछा जा सकता है कि जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं ये कहाँ की निवासी हैं। ठीक है, तो ये आंध्र प्रदेश राज्य के नलमदा गांव की निवासी हैं। जैसे पिछली बार क्वेश्चन बन गया था कि जो कल्पना चावला है इनकी मृत्यु कब हुई, तो कुछ भी क्वेश्चन बना करके पूछा जा सकता है। ठीक है, यदि फैक्ट वाला क्वेश्चन आता है तो पूछ लेंगे कि जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं किस राज्य से संबंधित हैं, तो आंध्र प्रदेश से हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, इन्होंने भारत के बाहर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनतीस मेडल जीते हैं। कितने? उनतीस मेडल इन्होंने जीते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के। ठीक है, भारत के बाहर। नेक्स्ट है, जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं इनके पिता जो हैं वो पुलिस हवलदार हैं, कांस्टेबल हैं। ठीक है, और जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं ये चार भाई बहनें हैं और इनके जो भाई बहन हैं वो भी वेट उठाने का अभ्यास करते हैं। तो इतने पॉइंट याद रखना कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में। ठीक है, कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर हैं, बारह वर्ष से वेट उठाने का कार्य कर रही हैं, 130 किलोग्राम तक का वजन ये उठा सकती हैं, आंध्र प्रदेश नलमदा की हैं, भारत के बाहर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इन्होंने उनतीस मेडल जीते हैं। पिता जो है पुलिस कांस्टेबल हैं और ये चार भाई बहनें हैं, इनके भाई बहन भी वेट उठाने का कार्य करते हैं, ठीक है। इतने पॉइंट आपको याद रखने हैं। अब हम नेक्स्ट देखते हैं अलबरूनी के बारे में, ठीक है। अलबरूनी की भारत यात्रा, तो आपको याद रखना है कि लगभग हजार वर्ष पूर्व, ठीक है, हजार वर्ष पूर्व भारत आए थे। तो ये याद रखना, पॉइंट बना करके क्वेश्चन बनते हैं। अलबरूनी हजारों साल पहले उज्बेकिस्तान से भारत आया था, तो याद रखना है कि ये कहाँ से आए थे, उज्बेकिस्तान से। अब आपको ऑप्शन में मिल जाएगा देखने को उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, ठीक है, तजाकिस्तान, पाकिस्तान, तो कहाँ से आए थे ये, उज्बेकिस्तान से, ठीक है। नेक्स्ट है, अलबरूनी ने भारत में आकर सभी चीज़ों को ध्यान से समझा, देखा, जाना और बताया कि जो भारत के लोग हैं वो तालाब बनाने में माहिर हैं। ये किसने कहा है, तो अलबरूनी ने, ठीक है। अलबरूनी ने बताया कि जो भारत के लोग हैं वो सुखी और संपन्न हैं तथा तालाब बनाने की कला जानते हैं। और इन्होंने बताया कि भारत के जो लोग हैं वो किस तरह से तालाब बनाते हैं, तो इन्होंने बताया था कि पत्थर जो होते हैं, पत्थरों को लोहे के कुंडों और सरियों, मतलब जो छड़ टाइप की होती हैं, उनको जोड़कर तालाब के चारों तरफ चबूतरे बनाते हैं, ठीक है। और जो तालाब है उसमें चढ़ने और उतरने के लिए सीढ़ियाँ अलग-अलग होती हैं, ये याद रखना। सीढ़ियाँ एक ही नहीं बल्कि अलग-अलग होती हैं। चढ़ने के लिए सीढ़ियाँ अलग होंगी, उतरने के लिए सीढ़ियाँ अलग होती हैं, ठीक है। और यहीं पर क्वेश्चन बन जाता है कि तालाब में चढ़ने और उतरने के लिए एक ही सीढ़ियाँ होती हैं, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। याद रखना, अलग-अलग सीढ़ियाँ होती हैं। ये किसने कहा है, अलबरूनी ने। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अलबरूनी उज्बेकिस्तान से भारत आए थे। इन्होंने बताया कि भारत के लोग तालाब बनाने में माहिर हैं, पत्थरों को लोहे के कुंडों और सरियों से जोड़कर तालाब के चारों तरफ चबूतरे बनाए जाते हैं। चढ़ने और उतरने के लिए सीढ़ियां अलग-अलग होती हैं, ठीक है। ये किसने कहा है, अलबरूनी ने। अलबरूनी ने भारत की यात्रा की थी, ठीक। नेक्स्ट देख लेते हैं हम सुनीता अंतरिक्ष में, मतलब सुनीता के बारे में, सुनीता विलियम्स के बारे में। तो देख लेते हैं, इनके यदि पिता पूछते हैं कि सुनीता विलियम्स के पिता का क्या नाम था, तो दीपक पांड्या इनका नाम था, ठीक है। सुनीता विलियम्स का जन्म आपको याद रखना है, इनका जन्म उनतीस, सॉरी, उन्नीस सितंबर सन उन्नीस सौ पैंसठ को हुआ था, ठीक है। अब देखते हैं, तीन भाई बहनों में जो सुनीता है वो सबसे छोटी थी, सबसे छोटी थी, ठीक है। नेक्स्ट है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी जो हमारी है नासा, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा से अंतरिक्ष जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला है। तो यदि पूछ लें कि भारत की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन है, तो वो कल्पना चावला है, और यदि दूसरी महिला पूछते हैं तो वो है हमारी सुनीता विलियम्स, ठीक है। फिर इन्होंने जब ये अंतरिक्ष से वापस आई तो अपने अनुभव शेयर किए थे। तो इन्होंने अपने अनुभव में क्या बताया था, ये क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि सुनीता अंतरिक्ष में या सुनीता विलियम्स ने अपने अंतरिक्ष के अनुभव में निम्न में से कौन सी बात नहीं बताई या कौन सी बात बताई, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखना, इन्होंने बताया था कि हम अंतरिक्ष में एक जगह टिक कर बैठ नहीं सकते थे, ठीक है, एक एक जगह पर टिक करके नहीं बैठ सकते थे। नेक्स्ट इन्होंने बताया कि वहाँ पर जो है अंतरिक्ष में पानी जो है वह बुलबुलों की तरह उड़ता फिरता था। और नेक्स्ट बात इन्होंने क्या कही कि जो अंतरिक्ष है वहाँ पर बाल हमेशा खड़े रहते थे, ठीक है। तो ये इन्होंने अपने अनुभव शेयर किए अंतरिक्ष में आने के बाद, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं कल्पना चावला, इनसे भी आपका क्वेश्चन बना था, पिछली बार पूछा गया था कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई, तो इस बार भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो जो कल्पना चावला है इनका जन्म एक जुलाई सन 1961 को हुआ था। नेक्स्ट है इनकी मृत्यु यदि पूछ लें तो 1 फरवरी 2003 को इनकी मृत्यु हुई थी। ऑप्शन में पिछली बार क्या दिया था, कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई, 1 फरवरी 2003, 2 फरवरी 2003। जब इस तरह से क्वेश्चन आते हैं तो हम वहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर गलत आंसर लगा देते हैं, ठीक है। तो याद रखना 1 फरवरी 2003 को मृत्यु हुई थी, 1 जुलाई 1961 को इनका जन्म हुआ था, ठीक है। इनके यदि पिता पूछते हैं पिता का नाम क्या था, तो कल्पना चावला के पिता बनारसी लाल और माता का नाम था संज्योति चावला, ठीक है। नेक्स्ट है कल्पना चावला एक भारतीय, मतलब थी भारत की, लेकिन अमेरिकी जो अंतरिक्ष यात्री और अंतरिक्ष शटल मिशन विशेषज्ञ रही थी, ठीक है। नेक्स्ट है कल्पना चावला अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला थी। ये पॉइंट याद रखना, अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है, तो कल्पना चावला है। और दूसरी यदि पूछते हैं तो सुनीता विलियम्स हो जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट है ये कोलंबिया अंतरिक्ष यान, मतलब जो कोलंबिया अंतरिक्ष यान था उसमें उस समय जब ये लौट कर आया था तो वहाँ पर मतलब यात्री जो है मारे गए थे, ठीक है, शटल में। तो क्या हुआ कि 7 यात्री मारे गए थे, उनमें से एक थी हमारी कल्पना चावला, ठीक है। तो कोलंबिया अंतरिक्ष यान आपदा में मारे गए 7 यात्री दल सदस्यों में से एक रही कौन, कल्पना चावला। और जो कल्पना चावला है इन ये 3 बहनें हैं और एक भाई है, ठीक है, तो ये याद रखना। नेक्स्ट देख लेते हैं हम बछेंद्री पाल, इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो जो बछेंद्री पाल हैं ये उत्तराखंड के गढ़वाल की थी, ठीक है। सन उन्नीस सौ चौरासी में माउंट एवरेस्ट की टीम में शामिल हुई। तो पूछा जा सकता है कि जो बछेंद्री पाल हैं वो माउंट एवरेस्ट की टीम में कब शामिल हुई, तो सन उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। और माउंट एवरेस्ट पर कब पहुंची, तो 23 मई को ये माउंट एवरेस्ट पर पहुंचती हैं और 8900 मीटर की ऊंचाई पर, ठीक है। नेक्स्ट है वहां पर एक कब तक रुकी थी, तो 43 मिनट तक रुकी थी और अपना तिरंगा फहराया था, ठीक है, बछेंद्री पाल के बारे में, तो ये भी याद रख लेना। नेक्स्ट है दांडी यात्रा के बारे में पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था कि दांडी यात्रा की घटना कब हुई थी, ठीक है। तो वहां पर आपका ऑप्शन में 1930 नहीं दिया गया था, वहां पर था आपका 1935, ठीक है। तो जब 1930 नहीं था तो यही सही मानना था, लेकिन था तो ये गलत ही, ठीक है। तो याद रखना जो दांडी यात्रा है गांधी जी ने चलाई थी, ठीक है। और यह घटना कब की है, तो सन 1930 की यह घटना है। इसमें अहमदाबाद गुजरात से दांडी के समुद्र तट की लंबी यात्रा की गई थी और इस यात्रा का उद्देश्य क्या था? तो इसमें धूप में समुद्र के जल को सुखा करके नमक बनाया गया था, ठीक है। तो दांडी यात्रा 1930 अहमदाबाद से दांडी के समुद्र तट की लंबी यात्रा थी और इसमें धूप में समुद्र के जल को सुखा करके नमक बनाया गया था, ठीक है। अब नेक्स्ट पूछा जाता है दड़की माई का संबंध किस राज्य से है, ठीक है, और दड़की माई ने किस चीज में योगदान दिया है अपना, तो ये क्वेश्चन बन जाता है। तो जो दड़की माई है ये राजस्थान के अलवर जिले के एक गांव की निवासी थी, ठीक है। तो ये याद रखना, राजस्थान के अलवर जिले से संबंधित हैं दड़की माई। अब आप कहेंगे ये क्यों पढ़ना है, तो आपकी एनसीईआरटी में दिया गया है कि जो दड़की माई है, जो हमारा तरुण भारत संघ था जल संरक्षण से संबंधित, उसमें इन्होंने जल के संरक्षण करने के लिए अपना बहुत विशिष्ट योगदान दिया था, ठीक है। इस कारण से इनको पहचाना जाता है। तो दड़की माई तरुण भारत संघ से संबंधित हैं और तरुण भारत संघ में भी जल संरक्षण जो किया जाता था उसमें इन्होंने बहुत मदद की थी। किसने? दड़की माई ने, ठीक है। तो याद रखना, जो दड़की माई हैं राजस्थान के अलवर जिले की हैं और इन्होंने तरुण भारत संघ में जल संरक्षण के क्षेत्र में अपना बहुत योगदान दिया था, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्लास रहेगी आपकी, वहाँ पर आपको ट्रेन टिकट की जानकारी भी दे दी जाएगी। इसके बाद ट्रेन टिकट के बाद पूछा गया था पिछली बार बाला क्या होता है, बाला का फुल फॉर्म क्या होता है। जितने भी आपके पॉइंट दिए गए हैं आपकी एनसीईआरटी में, जैसे पूछा जाता है बेलक्रो, बेलक्रो का आविष्कार किसने किया, ये किसकी घटना है जो बेलक्रो होता है, जॉर्ज मेस्ट्रल 1942 की घटना है, ये भी आपको बता देंगे। इसके बाद आपको जो मलेरिया रोग होता है, मलेरिया परजीवी प्लाज्मोडियम की खोज किसने की थी, तो उस पर नोबेल पुरस्कार दिया गया था रोनाल्ड रॉस को, इससे आपके क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको रोग भी करवा देंगे। रोग में जैसे पूछा जाता है जीवाणुओं से होने वाले रोग कौन कौन से हैं, विषाणुओं से कौन से रोग होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके बनते हैं। जितने भी एनसीईआरटी में आपके पॉइंट दिए गए हैं सारे के सारे आपको कंप्लीट करा दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये हुआ आज का सेशन। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया हो। Thank you.